कर्म योगी है इसलिए वे हमारे अपने हैं हमारे प्रिय हैं आईए आपके तालियों के गड़ गड़ाहट के बीच में हम हमारे अपने प्रिय माननिये प्रहन मंत्री जी को आमन रिख करें वो अपने अभी बासन रखने के लिए ओडिसा के राजपाल रगवर्दास जी मुख्य मंत्री मेरे मेत्र स्रेमान नमीन पत्नायक जी केंद्रिय मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी धर्मेंदर प्रदान अश्वीनी वैश्णाव विश्वेश्वर्थ तुडू समस्वत के मेरे साथी नितेज गंगादेव जी आएम संबलपूर के निर्देशक प्रफिसर महादेव जैस्वाल अन्य महानुभाव देवी और सज्जनों आज ओडिसा की विकास यात्रा के लिए बहुत ही एहम दीन है मैं ओडिसा के लोगों को करीब सत्तर हजार करोड रुपिये के इन विकास प्रोजेस के लिए बहुत बहुत बदाई देता हूँ इसमें सिक्षा रेल रोड बिजली पैट्रोलियम से जुड़ी अनेक परियोजनाएं शाविल है इन परियोजनाओं का लाब ओडिसा के गरीब, मद्दूर, कर्मचारी, दुकांदार, व्यापारी, किसान और समाज के सब वर्गों को इसका लाब होगा ये परियोजनाएं उडिसा में सुविदाओं के साथ साथ, यहां के नवजवानों के लिए, रोजगार के हजारों नए आउसर भी लाने वाली है साथियों, आज देश ने अपने एक महान सपूत, पुर्व उपप्रधान मंत्री, लाल कृष्णा अडवानीची को भारत रत्न देने का भी निर्ड़ा लिया है भारत के उपप्रधान मंत्री, ग्रह मंत्री, एवं सूचना प्रसारण मंत्री के रूप में और दसकों तक एक निष्ठावान जागरूप सांसत के रूप में, आदर्णिय अडवानीजी ने देश की जो सेवा की है, वो अप्रतीम है अडवानीजी का ये सम्मान, इस बात का प्रतीक है, कि राष्ट की सेवा में अपना जीवन खपाने वालों को राष्ट कभी भुलाता नहीं है मेरा सवभाग्य रहा, कि लाल कृष्ण अडवानीजी का स्ने, उनका मारदर्शन मुझे निरंतर मिलता रहा है मैं आदर्वानीजी के दिर्गायों होनों की कामना करता हूँ और उन्हें ओडिशा की महान धर्ती से समस्त देशवासियों की तरप से बहुत-बहुत बधाई देता हूँ साथियों हमने ओडिशा को सिख्षा का काउशल विकास का एक महत्वप्रुन केंद्र बनाने के लिए निरंतर प्रयास किये है बीते दसक में ओडिशा को जो आधुनिक संसान मिले हैं शिख्षा संसान मिले हैं वो यहां के युवाओं का भाग्य बदल रहे हैं आईसर ब्रह्मपूर हो या बोमलेश्वर का इंस्टिटूट अब केमिकल टेकनोलोजी ऐसे अनेक संस्तान यहां स्थापिट किये गए हैं अब आया एम संबलपूर भी मैंनेजमेंट के आदुनिक संस्तान के रूप में ओडिसा की भूमिका को और ससक्त कर रहा है मुझे आद है तीन साल पहले कोरोना काल में ही मुझे आया एम के इस केमपस के सिलान्यास का आउसर मिला था अनेक रुकावोटों के बावजूद अब यह शांदार केमपस बन कर तैयार है और आप लोगों के जो उत्सा में देख रहा हूं है उसे मुझे लगता है कि केमपस आपको कितना प्यारा लग रहा है मैं इसके निर्मार से जुड़े सभी साथ्यों की प्रसौंसा करता हूं साथियों विक्सीत भारत के लक्ष को हम तभी प्राप्त कर सकते हैं जब भारत का हर राज्य विक्सीत बने इसलिए बीते वर्षों में हमने ओडिसा को हर सेक्टर में अधिक से अधिक सपोर्ट किया है केंद्र सरकार के प्रयासों से ओडिसा आज पैट्रोलियम और पैट्रो केमिकल के खेत्र में भी नई उचाई प्राप्त कर रहा है पिछले दस सालों में ओडिसा में पैट्रोलियम और पैट्रो केमिकल खेत्र में सवा लाग करोड रुप्य से अधिक का निवेश किया गया है बीते दस वर्षों में पहले की तुलना में रेलवे के विकास के लिए उडिशा को बारा गुना जादा बजेट दिया गया है बीते दस वर्षों में प्रदान मंत्री ग्रामीड सड़क योजना के तहट ओडिशा के गाउँँ में करीब पच्चास हजार किलोमेटर सड़के बनी है राज्य में चार हजार किलोमेटर से अधीक नए नेशनल हाइवे का निर्मार भी हुआ है आज भी यहाँ नेशनल हाइवे उससे जुड़ी तीन बड़ी परियोजनाओं का लोकारपन किया गया है इन प्रोजेक्ट से जार्खन और ओडिशा के बीच इंटर स्टेट कनेक्टिविटी बढ़ेगी और यात्रा की दूरी भी कम होगी इक शेत्र, खनन, बिजली और इस पात उद्योग की संभावनाओं के लिए जाना जाता है इस नई कनेक्टिविटी से इस पूरे छेत्र में नए उद्योगों के लिए संभावनाए बनेगी रोजगार के हजारों नए आउसर बनेंगे आज संभलपूर ताल चे रेल खन का दोहरी करम जार तर्भा से सोनपूर सेक्शन तक नई रेल लाइन का भी शुबारम हो रहा है पूरी सोनपूर एक्सप्रेस से सुबनपूर जिला यानि हमारा सोनपूर जिला आज रेल कनेक्टिविटी से जुड़ रहा है इससे स्रद्धालों के लिए भगवान जगनात का दर्शन करना और आसान हो जाएगा ओडिसा के हर परिवार को परियाप और सस्ती भीजिली मिले इसके लिए हम निरंतर प्रयात्रस है अज जिन सूपर क्रिटिकल और अल्टरा सूपर क्रिटिकल थर्मत प्रांच का उधार निया हुआ है उनका लक्ष भी यही है भाई और बेनों बीते दस वर्सों में केंद्र सरकार ने जो नीतिया बनाई है उनका उडिसा को बहुत अधिक फाइदा हुआ है हमने खनन के ख्षेत्र में जो नए रिफॉर्म किये है उडिसा उसका बहुत बड़ा लाबारती रहा खनन निति में बढ़लाव के बाद उडिसा की आए में दस गुना की वृद्धी हुई है पहले खनीज उत्पादन का लाब उनक शेत्रों और राज्यों को उतना ही मिल पाता था जहां से खनन होता है हमने इस निति को भी बदला केंद्र की भाजबा सरकार ने डिस्ट्रीक मिन्डरल फाउंडेशन का गटन किया इसे खनीज से हुई आयका एक हिस्सा उसी खेत्र में विकास के लिए लगाना सुनिश्चित हुआ इससे भी ओडिस्ट्रीक को अब तक करीब करीब 25,000 करोड रुपे से अधिक मिल चुके हैं यह पैसा जिस खेत्र में खनन हो रहा है वहां के लोगों के कल्यान के काम आ रहा है मैं ओडिस्ट्रीक की जनता को आस्वस्त करता हूं कि केंद्र सरकार इसी समर्पित भाव से ओडिस्टा के विकास के लिए काम करती रहेगी साथियों मुझे यहां से एक बहुत बड़े कारकम में जाना है खुले मादान में जाना है तो वाहां विजाज भी कुछ और होता है तो मैं यहां लंबा समय आपका नहीं लेता हूं लेकिन वहां मैं जड़ा अधिक समय ले करके काफी बाते करूंगा 15 मिनिट के बाद उस कारकम में पहुंचूंगा एक बार फिर आप सभी को विकास कारियों के लिए मैं बहुत बहुत बदाई देता हूं और मेरे युवास साथियों को विशेश बदाई बात बात धन्यवाद